इस बक्त की बड़ी खबर मध्य प्रदेश के रीवा जिले से, जहां रीवा जिले के सिल्पी प्लाजा के पास ट्राफिक पुलिस ने लगाया चेकिंग अभियान, बिना मास्क के चलने वाले लोगों पर की गई चलानी कारेवाही, रीवा में लगातार वरिष्ट अधिकारि जोके निर्देशन पर पुलिस द्वारा की जा रही मास्क एवं हिलमेट ना लगाने बालों के उपर चलानी कारेवाही, इसी कड़ी में आज बजार में ट्रैफिक पुलिस द्वारा सघंग चेकिंग लगाये गए, पुलिस प्रसासन द्वारा बताया जा रहा है, अभी भ कुछ लोग मास्क लगाने में लापरवाही कर रहे हैं, और हिलमेट भी नहीं लगा रहे हैं, जिसको देखते हुए आज हम लोगों ने चेकिंग लगाई है, और हिलमेट ना लगाने बालों के उपर 200 रुपय की कारेवाही की जा रही है, जहां दिली इप्तिवारी द्वा सखन चेकिंग अभियान चलाया गया है, आइए ख़वर को देखते हैं विस्तार से, देखिए वरिष्ट रदीकारियों के निर्देश पर, हमारे डीएस्पी ट्राफिक सर के आदेश से, के चेकिंग लगाई है सिर्भी बलाजा में, और इसका एक ही उद्देश है, कि लोग ज्यादा से ज्यादा मास्क का उपियोग करें, और हम आपको एक आंकड़ा बता दें कि विगत दिवस में रिवा में जितने भी एक्सिडेंट हुए हैं, खासकर जो एक्सिडेंट बिन काण हुए हैं, उनमें प्राया देखने में आ रहा है कि व्यक्ति की म्रत्ती हो जा रही है, और यदि जिसने हेलमेट लगाया तो बज जा रहा है, तो यदि हेलमेट नहीं लगाते हैं, लोग खतम हो जा रहे हैं, तो ये निश्यत तोर पे परिवार के लिए बहुत बड़ लॉस होता है, सभी से हमारा विनम्र अनुरोध है कि हेलमेट लगाए, मास्क लगाए, अधरवाइज ये फुलिस की रोटीन चेकिंग है, ये तो होती रहेगी, मॉटर साइकल में हेलमेट ना लगाने पर 500 रोपे का जुर्माना होता है, मास्क ना लगाने पर हम अन्यधार की तहित जुर्माना करते हैं, तो निवेदन है कि सब लोग मास्क लगाए, और हेलमेट लगाए, आमजंदा से ये कहना चाहूंगा कि बहुत सारे तेवहार आ रहे हैं, आने वाले सबी तेवहारों की बहुत-बहुत शुब कामना है, तेवहार के साथ में अपना सेहत का ख अघशित रह के हैं, खुद भी सुरक्षित रहे हैं, और खुब सारा इंज्वाइ करें तेवहारों की बहुत खुप चाहँ है